भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने कल आंध्र प्रदेश के कडप्पा में एक विशाल चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर हमला बोला। भाषण के दौरान राहुल ने राज्य के मुख्यमंत्री वाईएस जगन मोहन रेड्डी और अन्य विपक्षी पार्टियों पर भी जमकर निशाना साधा। बोले, भाजपा का मतलब बाबू, टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू, जगन और पवन, जनसेना संस्थापक पवन कल्याण है। रैली को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने आरोप लगाया कि तीनों नेताओं का रिमोट कंट्रोल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री YS rajsekhar reddy का जिक्र करते हुए राहुल ने कहा कि पूरे आंध्र प्रदेश में राजशेखर रेड्डी की पदयात्रा उनकी भारत जोड़ो यात्रा के लिए प्रेरणा थी। कांग्रेस नेता ने कहा, आज आंध्र प्रदेश को भाजपा की बी टीम चला रही है। भाजपा की बी टीम का मतलब बी से बाबू, जे से जगन और पी से पवन है। इन तीनों लोगों का रिमोट कंट्रोल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास है। राहुल गांधी ने YS rajsekhar reddy से अपना जुड़ाव बताकर आंध्र प्रदेश में मतदाताओं को प्रभावित करने की भी कोशिश की है। कडप्पा में चुनावी सभा में राहुल गांधी ने कहा कि राजनीति में अलग-अलग तरीके के रिश्ते होते हैं, लेकिन कुछ पारिवारिक रिश्ते भी होते हैं। राजशेखर रेड्डी जी मेरे पिता के भाई थे। ये रिश्ता वर्षों पुराना है। राजशेखर रेड्डी जी ने आंध्र प्रदेश के साथ ही पूरे देश को रास्ता दिखाया था। राजशेखर रेड्डी जी ने जैसी पदयात्रा की थी, भारत जोड़ो यात्रा के लिए वही मेरी प्रेरणा थी। राजशेखर रेड्डी जी ने मुझसे कहा था कि तुम्हें भारत की पदयात्रा करनी चाहिए। पिताजी के न रहने के बाद उन्होंने मेरा मार्गदर्शन भी किया था। उन्होंने कहा था, जब हम पदयात्रा में जाते हैं तभी हमें जनता की समस्या समझ आती है और दूसरों का दर्द अपना दर्द खत्म कर देता है। राहुल गांधी ने कहा कि राजशेखर रेड्डी जी की राजनीति सोशल जस्टिस और जनता के वेलफेयर के लिए थी, जो आज यहां नहीं बची। आज आंध्र प्रदेश में बदले की राजनीति चल रही है। राजशेखर रेड्डी दिल्ली में आंध्र प्रदेश की आवाज थे। आज आंध्र प्रदेश को बीजेपी की बी टीम चलाती है। राजशेखर रेड्डी और कांग्रेस की विचारधारा कभी बीजेपी के साथ नहीं हो सकती है। मगर जगन रेड्डी बीजेपी के खिलाफ कुछ नहीं कह पा रहे हैं, क्योंकि उनके ऊपर भ्रष्टाचार के केस हैं। यही हालत चंद्रबाबू नायडू की है। दिल्ली की सरकार ने आंध्र प्रदेश की जनता से वादे किए थे, लेकिन एक भी वादे पूरे नहीं हुए। राहुल ने जनता से पूछा कि क्या आपको स्पेशल स्टेटस, पोलावरम प्रोजेक्ट और कडप्पा स्टील प्लांट मिला? ये वादे इसलिए पूरे नहीं हुए क्योंकि आपकी सरकार बीजेपी के सामने सिर झुका देती है। राहुल गांधी ने आगे कहा कि ये तीनों नेता पीएम मोदी के नियंत्रण में हैं, क्योंकि उनके पास सीबीआई और ईडी जैसी एजेंसियां हैं।
कांग्रेस नेता ने बताया कि राजशेखर रेड्डी उनके पिता के लिए भाई समान थे। चुनावी भाषण के अंत में राहुल बोले, मैं आज अपनी बहन शर्मिला जी के लिए वोट मांग रहा हूं। मैं आंध्र प्रदेश की जनता से कहना चाहता हूं कि आप शर्मिला जी को लोकसभा भेजें। मैं चाहता हूं कि आंध्र प्रदेश की जनता की आवाज शर्मिला जी के रूप में लोकसभा में गूंजे। शर्मिला जी पर नरेंद्र मोदी का दबाव नहीं चलेगा, इसलिए आप मुझसे वादा करें कि आप इन्हें लोकसभा भेजेंगे। वही YS शर्मिला बोली कि मेरे पिता का सपना था कि राहुल गांधी पीएम बने। बता दें कि YS शर्मिला इस बार कांग्रेस के चुनाव चिन्ह पर कडप्पा लोकसभा से चुनाव लड़ रही हैं। वहीं dk shivakumar, revanth reddy और YS शर्मिला भी इस विशाल जनसभा में मौजूद थे।
షర్మిల గారిని మోదీ గారు ఏమీ చెయ్యలేరు.
कोई सीबीआई, कोई ईडी नहीं चलेगी।
ఆమె ముందు ఏ సిబిఐ, ఏ ఈడీ ఏది నడవదు.
इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप मुझे वायदा करें कि हम सब मिलकर शर्मिला को लोकसभा में डालेंगे।
కాబట్టి మీరందరూ నాకు వాగ్దానం చెయ్యండి, నా చెల్లెలైన షర్మిల గారిని లోక్సభకు పంపిస్తామని.
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।
చాలా ధన్యవాదాలు, నమస్కారము, జై హింద్.